नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi YouTube channel पर। तो कुक कम हेल्पर्स को सरकार का एक महत्वपूर्ण तोहफा, जहां रसोइयों को सरकार ने बड़ा ऐलान करते हुए इनके मानदेय में काफ़ी बढ़ोतरी करने का ऐलान कर दिया है। जहां कैबिनेट से मिली मंजूरी को एक बड़ा तोहफा रसोइयों को मिल चुका है, जहां लगातार रसोइयां मांग कर रहे हैं, वहीं इन रसोइयों को नियमितीकरण को लेकर भी आदेश जारी हो चुका है। इन सभी अब कर्मचारियों को नियमित किया जाएगा। साथ में इनके मानदेय को बढ़ाकर सरकार अब इनके अकाउंट में हर महीने इतना मानदेय दिया जाएगा। तो क्या है महत्वपूर्ण खबर, तो बात करें जहां कैबिनेट ने mid day meal क्रमिकों का मानदेय में किया बढ़ोतरी को मंजूरी दे दी है। वहीं बात करें हिमाचल से अच्छी खबर, जहां मंगलवार को मुख्यमंत्री सुखबीर सिक्खू की अध्यक्षता में हुई हिमाचल कैबिनेट की बैठक में अहम फैसले लिए गए। कैबिनेट में स्कूलों में सेवाएं दे रहे 1207 जलवाहकों को नियमित करने की मंजूरी दे दी है। इस निर्णय के अनुसार 31 मार्च 2023 और 30 सितंबर 2023 को 11 वर्ष पूरे करने वाले जलवाहकों को अब नियमित किया जाएगा। तो जलवाहकों को सरकार की तरफ से अब 11 वर्ष पूर्ण करने वाले कर्मचारियों को नियमित किया जाएगा। वहीं साथ में कैबिनेट में ने मध्याह्न भोजन यानी कि एमडीएम के तहत स्कूल में सो सेवारत रसोइया सह, सहायकों का मानदेय पाँच सौ रुपये प्रतिमाह बढ़ा दिया है। तो कम कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है पाँच सौ रुपये बढ़ाने की। वहीं उन्हें अब एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से ही पैंतीस सौ रुपये की जगह अब चार हज़ार रुपये का मानदेय दिया जाएगा। साथ में इन सभी करीब इससे बारह हजार से अधिक को कम हेल्पर यहां पर लाभान्वित होने जा रहे हैं। तो सरकार का महत्वपूर्ण फैसला जो कि पाँच सौ रुपये की वृद्धि इनके मानदेय में कर ली गई है। साथ में आप सभी को कम हेल्पर्स को सरकार का एक महत्वपूर्ण तोहफा दे दिया गया है। तो आप सभी रसोइयों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण खबर थी, काफ़ी अच्छी खबर थी। इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।